हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel CDP queen Himanshi ma'am पर। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम लोग इस क्लास में आपके CTET एग्जाम में पूछे गए evs के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करते हैं, जिसमें हमारी करीब नौ दस क्लासेस हो चुकी हैं। अगर आप लोगों ने उन क्लास को नहीं देखा है तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर उनको देख सकते हैं। तो देरी ना करते हुए क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर evs की पाठ्यपुस्तकों की रचना ध्यानपूर्वक की जाती है, जिससे विद्यार्थियों में सीखने सिखाने के दौरान गलत अवधारणा न बन पाए। आपके अनुसार पुस्तकों की कौन सी विशेषता या विशेषताएं इसके लिए उपयुक्त हैं या होंगी? ऑप्शन नंबर फर्स्ट में लिखा हुआ है, प्रत्ययों का विस्तार किया जाता है जिससे स्पष्टीकरण हो सके तथा गलत प्रत्यय न बन सकें। ऑप्शन नंबर सेकंड में लिखा हुआ है, महत्वपूर्ण प्रत्यय की परिभाषाएं पाठ्यपुस्तकों में दी जाती हैं। ऑप्शन नंबर थर्ड में लिखा हुआ है, ऐसे प्रत्यय जो कम आयु के विद्यार्थियों को समझ न आए उन्हें परिचयात्मक स्तर पर दिया जाता है। और ऑप्शन नंबर फोर्थ में लिखा हुआ है, उपर्युक्त सभी। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को सही से पढ़ें, फिर इसका आंसर बताइए क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का आंसर सभी लोग बताएंगे। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का आंसर नंबर थ्री जिसने भी लगाया उसका बिल्कुल सही हो जाएगा। ऐसे प्रत्यय जो कम आयु के विद्यार्थियों को समझ न आए उन्हें परिचयात्मक स्तर पर दिया जाता है। इसका आंसर नंबर थर्ड बिल्कुल सही था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, सामुदायिक संसाधन को प्राथमिक स्तर पर evs पढ़ाने का महत्वपूर्ण साधन माना जाता है। अब क्यों माना जाता है ये आप लोगों को बताना है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट में लिखा हुआ है यह सस्ता है। सेकंड में लिखा हुआ है इसमें अनुभवी व्यक्ति होते हैं। थर्ड में लिखा हुआ है यह अनुभवों से सीखने का अवसर देता है। और फोर्थ में लिखा हुआ है यह आसानी से उपलब्ध होता है। यहाँ पे उपलब्ध होगा, उपलब्ध नहीं, यह आसानी से उपलब्ध होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का आंसर दीजिए सही से पढ़ के सभी लोग। आज की क्लास में कुल पंद्रह क्वेश्चन रहने वाले हैं, सिक्सटीन से लेकर थर्टी तक। आप लोगों को सारे क्वेश्चन करने हैं, फिर आपको बताना है कि आपके पंद्रह क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का आंसर बताइए क्या हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का आंसर नंबर थर्ड बिल्कुल सही है, यह अनुभवों से सीखने का अवसर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर एटीन, कक्षा पाँच के evs के विद्यार्थी अनुमान लगाते हैं कि छोटे डिब्बे को भरने के लिए कितने चने के दानों की आवश्यकता होगी। इस क्रियाकलाप द्वारा कौन सी प्रक्रिया कौशल का विकास होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर एटीन का आंसर दीजिए। कक्षा पाँच के विद्यार्थी हैं, वो एक छोटे डिब्बे में चने के दाने भरते हैं। इस क्रियाकलाप द्वारा किस प्रक्रिया कौशल का विकास होगा यह आप लोगों को बताना है। आपके सामने चारों ऑप्शन दिए गए हैं, वर्गीकरण, संप्रेषण, प्रयोग करना, अनुमान लगाना। चलिए बताइए क्वेश्चन नंबर एटीन का आंसर क्या हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन था।
क्या कर रहे हैं विद्यार्थी जो हैं, विद्यार्थी अनुमान लगा रहे हैं कि लगभग उसमें कितने दाने आ सकते हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर्थ, प्रेडिक्शन या फिर अनुमान लगाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर उन्नीस, पेड़ पौधे एवं पशु परिवार एवं मित्र थीम का एक हिस्सा है, इस प्रकार के स्थापन का कारण है। सभी को पता होगा पेड़ पौधे एवं जो पशु हैं इनको परिवार एवं मित्र जो थीम है उसके अंदर रखा गया है। इनको परिवार एवं मित्र वाली थीम के अंदर क्यों रखा गया है, उसमें स्थान क्यों दिया गया है, ये आप लोगों को बताना है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट में लिखा हुआ है विद्यार्थियों को इस योग्य बनाना कि पेड़ पौधे एवं पशुओं को अपने परिवारों का हिस्सा मान। बी में लिखा हुआ है पेड़ पौधों एवं पशुओं के प्रति विद्यार्थियों में संवेदनशीलता का विकास करना। थर्ड में लिखा हुआ है उन रूढ़िबद्ध धारणाओं को तोड़ना जिनके अनुसार पेड़ पौधे एवं पशु हमारे परिवार का हिस्सा नहीं हो सकते। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का आंसर दीजिए सही से पढ़कर। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी से बताइए। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट जिसने भी किया है इसका बिल्कुल सही होता है, इसका ए और बी वाला सही है। हालांकि काफ़ी सारे बच्चों को यहाँ पर सी वाला ऑप्शन भी सही लग रहा होगा, लेकिन CTET ने इसका सी वाला ऑप्शन सही नहीं माना था, इसीलिए इसका ए और बी वाला सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, प्राथमिक स्तर पर evs पढ़ाने का एक प्रमुख उद्देश्य विद्यार्थियों को इस योग्य बनाना है कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट में लिखा हुआ है वे ऐसे कौशल अर्जित करें जिनसे वे स्वतंत्र रूप से पर्यावरण को बचाने हेतु क्रियाकलाप कर सकें। सेकेंड में लिखा हुआ है उच्च प्राथमिक स्तर की पढ़ाई हेतु पर्यावरण संबंधी प्रत्यय अर्जित करें। थर्ड में लिखा हुआ है विद्यार्थियों को कक्षा की शिक्षा को स्कूल से बाहर के जीवन से जोड़ने में मदद करना। और फोर्थ में लिखा हुआ है परंपरागत विषयों के परे विद्यार्थियों की रुचि का विकास करने में मदद करना। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आंसर दीजिए सभी लोग जल्दी से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आंसर बताइए क्या हो जाएगा। सभी ने कर दिया होगा I hope. Question number twenty का ऑप्शन नंबर थर्ड जिसने भी लगा उसका बिल्कुल सही हो जाएगा। जहाँ पर भी विद्यालय को बाहरी वातावरण से जोड़ने की बात कही जाए, स्कूल को बाहरी वातावरण से जोड़ने की बात कही जाए, वो वाला ऑप्शन हमेशा सही होता है। तो इसका ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, कक्षा एक तथा दो में evs के लिए कोई निर्धारित पाठ्य पुस्तकें नहीं हैं, निम्नलिखित में से इसका सबसे उपयुक्त कारण क्या है? चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन को सही से पढ़ें फिर इसका आंसर दीजिए।
क्वेश्चन नंबर 21 का आंसर नंबर थ्री जिसने भी लगाया उसका बिल्कुल सही हो जाएगा। evs को भाषा तथा गणित के साथ एकीकृत किया गया है। क्या हो जाएगा इसका आंसर नंबर थ्री बिल्कुल सही हो जाएगा। evs जो है उसको भाषा तथा गणित के माध्यम से एकीकृत किया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, विद्यार्थियों को पौधों एवं वृक्षों के प्रति संवेदनशील बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी सर्वाधिक उपयुक्त नीति है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट में लिखा हुआ है लकड़ी के लट्ठे के गोदाम का भ्रमण करना, बी में लिखा हुआ है वनों को काटने से बचाने के लिए पोस्टर बनाना, सी में लिखा हुआ है वनों के संरक्षण पर नाटक करना और ऑप्शन नंबर डी में लिखा हुआ है एक पेड़ को अपनाना तथा उसकी देखभाल करना। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू को सही से पढ़ें, फिर इसका आंसर दीजिए क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का जिसने भी आंसर नंबर फर्स्ट लगाया उसका बिल्कुल सही होता है ए सी और डी। ए सी और डी वाला इसका सही है और डी और बी वाला इसका सही नहीं है। वनों को काटने से बचाने के लिए पोस्टर बनाना यह सही नहीं है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, एक evs के शिक्षक के लिए विद्यार्थी के evs के ज्ञान का मूल्यांकन करते हेतु निम्न में से कौन सी पद्धति सही है? चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री को सही से पढ़ें फिर इसका आंसर दीजिए। इसके ऑप्शंस आपके सामने लिखे हुए हैं, सही से पढ़िए फिर इसका आंसर दीजिए जल्दी से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का आंसर बताइए क्या हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन नंबर फोर जिसने भी लगाया उसका बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, आदर्श रूप से निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प विद्यार्थियों द्वारा किए गए क्रियाकलापों के पश्चात उनके सीखने को दृढ़ करने के लिए होना चाहिए? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है घर पर किए गए क्रियाकलाप, सेकेंड है शिक्षक द्वारा क्रियाकलापों का स्पष्टीकरण, थर्ड है कक्षा में आपसी विचार विमर्श और फोर्थ है evs की कॉपी में रिकॉर्ड बनाना। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का ऑप्शन नंबर थर्ड जिसने भी लगाया उसका बिल्कुल सही हो जाएगा, कक्षा में आपसी विचार विमर्श। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, निम्न में से किसका उपयोग evs के शिक्षकों द्वारा अपने विद्यार्थियों के प्रमाणिक सीखने की क्षमता का आकलन करने के लिए होगा? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का आंसर दीजिए। ऑप्शन नंबर फर्स्ट है तिमाही टेस्ट, सेकंड है दत्त कार्य की नोटबुक, यहाँ पे सेकंड होगा, थर्ड नहीं होगा, थर्ड है पोर्टफोलियो और फोर्थ है कक्षा में व्यवहार। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का आंसर दीजिए।
क्वेश्चन नंबर 25 का आंसर नंबर थ्री जिसने भी लगाया उसका बिल्कुल सही हो जाएगा, पोर्टफोलियो। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 26, हम चीज़ें कैसे बनाते हैं पढ़ाने में निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति अथवा स्रोत सबसे अधिक उपयुक्त है? चलिए क्वेश्चन नंबर 26 का आंसर दीजिए। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है जो आपकी सिक्स थीम है वहाँ से इस क्वेश्चन को लिया गया है। चलिए बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 26 का आंसर नंबर फर्स्ट बिल्कुल सही हो जाएगा, किसी ऐतिहासिक भवन का भ्रमण करना और उसके निर्माण सामग्री तथा निर्माण नमूनों को पहचानना। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 27, तीसरी कक्षा के विद्यार्थी अपने परिवार के सदस्य के विषय में सीखते हुए चौथी कक्षा में परिवार वृक्ष की ओर बढ़ते हैं तथा पांचवी कक्षा में परिवार परगमन विचार की तरफ बढ़ते हैं। इस थीम में पाठचर्या उपागम है। क्वेश्चन नंबर 27 का आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर 27 का आंसर नंबर थ्री जिसने भी लगाया उसका बिल्कुल सही होता है, स्थानिक से वैश्विक, लोकल टू ग्लोबल। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से तत्व एक अध्यापक को अध्ययन के पाठ्य योजना में रखने के लिए विचार करना चाहिए? अब आपके सामने यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, इनको पढ़िए, फिर यहाँ पे आपके सामने चार ऑप्शन हैं, इनमें स्टार्ट करता है कि इसका आंसर कौन सा निकल कर आ जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व एक अध्यापक को पर्यावरण अध्ययन के पाठ्य योजना में रखने के लिए विचार करना चाहिए? क्वेश्चन नंबर 28 का आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर 28 का जो सीबीएसई बोर्ड ने आंसर माना था सही, वो माना था फोर्थ वाला, ए, सी और डी वाला, जबकि काफ़ी सारे स्टूडेंट को बी वाला भी सही लग रहा होगा, छात्रों की पर्यावरण सजगता, और इसको CTET ने सही नहीं माना था, इसीलिए हम यहाँ पर फोर वाला लेकर चल रहे हैं, ए, सी और डी वाला, बी वाले को सही नहीं लेकर चल रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 29, दृष्टिबाधित विद्यार्थियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति पर्यावरण अध्ययन के लिए सबसे अधिक उचित होगी? चलिए क्वेश्चन नंबर 29 को पढ़िए, फिर इसका आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 29 का आंसर दीजिए।
तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का आंसर नंबर फोर्थ जिसने भी लगाया उसका बिल्कुल सही हो जाएगा, ए, बी और डी इसके सही ऑप्शन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर तीस, सलीम प्राथमिक कक्षाओं के विद्यार्थियों को जल विषय पढ़ाने के लिए क्षेत्र भ्रमण कराना चाहता है, इनमें से कौन सी जगह उचित? चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी का आंसर दीजिए। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। सलीम जो है क्लास का अध्यापक है, वह अपने विद्यार्थियों को जल सब्जेक्ट को पढ़ाना चाहता है, उसके लिए वह अपने छात्रों को क्षेत्र भ्रमण पर ले जाना है चाहता है, तो उसके लिए कौन सी जगह जो है इनमें से सबसे उचित रहेगी? जल संचयन यंत्र, जोहड़, बावड़ी या फिर खेजड़ी। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी का आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी का ऑप्शन नंबर फोर्थ सही है, ए, बी और सी। कौन सा? ए, बी और सी वाला बिल्कुल सही है, option number fourth A, B और सी। तो ये थे आज के हमारे कुल पंद्रह क्वेश्चन। I hope आप लोगों के पंद्रह में से करीब ग्यारह बारह क्वेश्चन सही हुए होंगे। अगर आप लोगों के इससे ज़्यादा क्वेश्चन सही हुए हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। अगर आपके इससे कम क्वेश्चन सही हुए हैं तो आप लोगों को अभी काफ़ी सारी मेहनत करने की और ज़रूरत है। और अगर आप लोग CTET परीक्षा में अच्छे स्कोर से पास होना चाहते हैं तो आप लोग MASTER'S ADDA ऐप को डॉउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से। वहाँ पे हमारी ऐप के अंदर आपको नोट्स देखने को मिल जाएंगे, पेड नोट्स, जिनकी कीमत सौ सौ रुपये रखी गई है। बहुत ही बेहतरीन नोट्स इसमें रहने वाले हैं। आपको करना क्या है, ऐप को ओपन करना है, साइन अप करने के बाद में वहाँ पे आपको पेड नोट्स में जाना है। पेड नोट्स में जाने के बाद में आपको सबसे ऊपर मिल जाएगा CTET paper first and second, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आपके सामने हमारे जो चार नोट्स दिए गए हैं इनको आप परचेस कर सकते हैं, जैसे evs का हो गया, हिंदी का हो गया, सीडीपी का हो गया और पेपर सेकंड के लिए एसएसटी का नोट्स हो गया। इनकी कीमत मात्र सौ सौ रुपये रखी गई है। अगर आप लोग ये चार नोट्स परचेस करते हैं एक साथ में तो आप लोगों को सौ रुपये का यहाँ पे कूपन देखने को मिल जाएगा, जिससे आपके यहाँ पे टोटल आप जैसे आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे चार सौ रुपये रखा गया है। अगर आप लोग चारों नोट्स बाई करते हैं, कूपन लगा देते हैं, तो आपकी कीमत यहाँ पे इसकी तीन सौ रुपये हो जाती है। तो यहाँ पे आप लोग चारों नोट्स परचेस कर लीजिए, जिससे आप लोगों का सौ रुपये का फ़ायदा आसानी से हो जाएगा। बहुत ही बेहतरीन नोट्स हैं और ये ऑफ़र मात्र सौ स्टूडेंट के लिए रखा गया है, जिसमें से अस्सी स्टूडेंट पूरे हो चुके हैं, बीस स्टूडेंट के लिए और ऑफ़र ये बकाया रह गया है। उसके बाद में यहाँ पर हम कोई छूट नहीं देने वाले हैं। तो जिसको भी नोट्स परचेस करना है जल्दी से इसको परचेस कर लीजिए। मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।